स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं इकोनॉमी टुडे और जेफरीज की एक इंडिया रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें भारत की प्रगति और आने वाले दिनों में किस तरह से अलग अलग सेक्टर्स में प्रदर्शन होगा उसका एक लेखा जोखा पेश किया गया है। ये रिपोर्ट बताती है कि 2013 के बाद से भारत दुनिया की सबसे तेज रफ्तार अर्थव्यवस्था बना हुआ है। 23 से अगर 28 की बात करें तो भारत की औसत विकास दर छः दशमलव तीन फीसदी रहने की उम्मीद है, ये स्पष्ट इस रिपोर्ट में कहा गया है। सरकार और आरबीआई ने महंगाई को चार फीसदी के करीब रखने में सफलता हासिल की है। वित्तीय अनुशासन पर सरकार का फोकस बढ़ा है और जो वित्तीय घाटा है वो gdp के पाँच फीसदी की ओर जाने का अनुमान जताया गया है। विदेशी मुद्रा भंडार इस वक्त सर्वोच्च स्तर पर है। एक साल के लिए जो इंपोर्ट है उसके लिए पर्याप्त है और ये 700 अरब डॉलर तक पहुंच सकता है। बुनियादी ढांचे में निवेश लगातार बढ़ रहा है। gdp के 30 फीसदी से ज़्यादा निजी कंपनियों के हाथों में अब कमान है निवेश की। 2018 से 19 और 23-24 के बीच में जो सरकार का औसत कैपेक्स खर्च है उसमें 24 फीसदी सालाना की बढ़ोतरी देखी गई है। हाउसिंग सेक्टर पर यह रिपोर्ट कहती है कि सात बड़े शहरों में बीते दशक में हाउसिंग सेक्टर में रफ्तार धीमी रही, लेकिन अब 28 तक हाउसिंग बिक्री 10 फीसदी से बढ़ने का अनुमान है, यानी मीडियम अवधि में हाउसिंग सेक्टर ग्रो करेगा। गांव में अर्थव्यवस्था में लगातार इजाफा हो रहा है, इससे FMCG सेक्टर की मांग में लगातार इजाफा होने की उम्मीद है। एक और बड़ी खबर यह है कि रुपए में स्थिरता बनी रही है और बीते दो सालों में रुपया सबसे स्टेबल करेंसी के रूप में पूरी दुनिया में देखा गया है। चालू खाते का घाटा gdp के एक दशमलव दो फीसदी के स्तर पर रहा और ये जो फॉरेक्स है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस लिहाज से देखना कि 700 बिलियन डॉलर्स तक पहुंचेगा और साल 2045 तक दुनिया का सबसे युवा देश बना रहेगा भारत और चीन, यूरोप और जापान लगातार बूढ़े हो रहे हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर का प्रदर्शन बेहतर रहेगा और आमदनी में 10 से 20 फीसदी का इजाफा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और बड़ी रिपोर्ट है, इसमें बहुत सारे सेक्टर्स पर निगाह रखी गई, लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि जो ग्रोथ स्टोरी है इंडिया की वो अब सारी की सारी जो एजेंसियां हैं वो स्वीकार कर रही हैं।